Infinix Zero 20 versus Poco M4 Pro 4G। वैसे दोनों ही phone ये 4G। आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग इन दो phone का कंपैरिजन करने वाले हैं एंड मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि कौन सा आप लोगों के लिए बेस्ट phone रह सकता है इन दोनों phone में से। चलो गाइस, मेरा नाम है केशव। आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग जिन दो phone का कंपैरिजन करने वाले हैं उन दो phone का नाम मैं आप लोग को ऑलरेडी बता चुका हूँ। तो अगर आप लोग को वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कर देना, चाहूँ सब्सक्राइब करना, वीडियो को अपने फ्रेंड के साथ शेयर कर लेना, हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम पर ही फॉलो कर लेना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो अब करते हैं इस वीडियो को जल्दी से स्टार्ट। तो अभी सबसे पहले बात करते हैं अपने Infinix Zero 20 के डिस्प्ले एंड डिज़ाइन की। तो इस phone में आपको एक बड़े साइज़ का पैनल मिलता है, 6.7 इंचेस का फुल एच डी प्लस का ओलेड पैनल, 90 हर्ट्ज़ के हाई रिफ्रेश रेट के साथ, वाटर ड्रॉप नोच के साथ। बाकी बैक साइड आपको प्लास्टिक के मिलते हैं एंड बैक साइड में आपको तीन कैमरे मिलते हैं। वही बात करते हैं अपने Poco M4 Pro 4G की। तो इस phone में आपको एक कॉम्पैक्ट साइज़ का पैनल मिलता है, 6.43 इंचेस का फुल एच डी प्लस का ओलेड पैनल, 90 हर्ट्ज़ के हाई रिफ्रेश रेट के साथ, पंच होल के साथ। बैक साइड आपको प्लास्टिक की मिलते हैं एंड बैक साइड में आपको तीन कैमरे मिलते हैं। वैसे डिज़ाइन वाइज आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर बताओगे आपको कौन सा phone अच्छा लग रहा है, बट ओवरऑल अगर मैं डिस्प्ले के अंदर बताऊँ तो मेरे को Poco M4 Pro 4G अच्छा लग रहा है, क्योंकि phone में आपको पंच होल मिलता है एंड उसी के साथ आपको एक कॉम्पैक्ट साइज़ का पैनल मिलता है। अभी चलते हैं अपने कैमरे डिपार्टमेंट की तरफ। तो Infinix के phone ने भाई काफ़ी बढ़िया मज़ेदार सीन करा हुआ है कैमरा डिपार्टमेंट में, क्योंकि इस phone में आपको जो प्राइमरी कैमरा मिलता है आपको 108 मेगापिक्सल का मिलता है, 13 मेगापिक्सल का आपको अल्ट्रावाइड मिलता है, 2 मेगापिक्सल का आपको मैक्रो शॉट मिलता है। Phone से आप लोग मैक्स फोर के रिकॉर्डिंग कर पाओगे एंड उसी के साथ आपको 60 मेगापिक्सल की सेल्फी, 60 मेगापिक्सल की सेल्फी मिलती है ओ I S के साथ, एंड सेल्फी से भी आप लोग फोर के रिकॉर्डिंग कर पाओगे। तो भाई Infinix ने कैमरे में इस बार तो भाई सही वाला सीन कर दिया, मतलब बहुत तगड़ा कैमरा है इस बार, कुछ कमी मैं निकाल नहीं सकता इस बार Infinix की। ये बोल सकता हूँ कि ऑप्टिमाइजेशन की थोड़ी सी कमी है, बट पंद्रह हज़ार रुपये में ज़्यादा चीज़ें एक्सपेक्ट भी नहीं कर सकता। मतलब 60 मेगापिक्सल की जो सेल्फी दे दी ना भाई इन्होंने ओ I S के साथ, वो सारी चीज़ें कवर कर लेती है, मतलब वो बहुत तगड़ी चीज़ है। बाकी बात करते हैं अपने Poco M4 Pro 4G की। तो इस phone में आपको प्राइमरी कैमरा 64 मेगापिक्सल का मिलता है, 8 मेगापिक्सल का आपको अल्ट्रावाइड मिलता है, 2 मेगापिक्सल का मैक्रो शॉट मिलता है। Phone से आप लोग मैक्स फुल एच डी के अंदर वीडियो रिकॉर्ड कर पाओगे एंड उसी के साथ आपको 16 मेगापिक्सल की सेल्फी मिलती है एंड सेल्फी से भी आप लोग मैक्स फुल एच डी के अंदर वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो। पर्सनली मैं बताऊँ तो मैं इधर Poco M4 Pro 4G को यूज़ कर रहा हूँ, मेरा प्राइमरी phone यही है। कितने टाइम से यूज़ कर रहा हूँ? अगस्त तीन चार महीने से, तीन चार महीने से शायद मैं इस phone को यूज़ कर रहा हूँ। तो मेरा तो बहुत सही एक्सपीरियंस है अभी तक, मतलब मेरे को कुछ चीज़ ऐसी नहीं लगी जिस प्राइस पे मैंने बाय करा कि उस प्राइस के हिसाब से ये चीज़ बेकार है, तो मेरे को बहुत तगड़ा phone लग रहा है। बाकी आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर बताओ कि आपको कितने टाइम तक मतलब एक अच्छा लगता है। मतलब एक होता है ना कि यार जब हम नया नया phone लेते हैं तो उस टाइम पर हम बड़ी केयर करते हैं, तो उसके बाद जैसे ही वो phone पुराना होता रहता है, मेरे इस सीन में यह है कि मतलब एक हफ्ते जैसे ही phone पुराना होता है तो मैं उसकी उस लेवल की केयर नहीं करता। बाकी आप लोग मुझे बताओ कि आप लोग कमेंट सेक्शन में कि आप लोग जब एक नया phone लेते हो तो उसको कितने टाइम तक आप लोग एक प्रोटेक्टिव मोड में रखते हो कि भाई ढंग से रखो, धूल नहीं लगनी, ये सारी चीज़ें आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। मतलब देखते हैं यार सब लोग क्या कितने टाइम तक ऐसे अपने phone की ज़्यादा केयर करते हैं।
एक्स्ट्रा पोसेसिव होते हैं phone को लेकर। <laughs> बाकी मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ कि अपना जो प्राइमरी कैमरे का आउटपुट है ना वो अपने Poco के phone के साथ अच्छा मिलेगा, बट 60 मेगापिक्सल की सेल्फी के आगे 16 मेगापिक्सल की सेल्फी फीकी पड़ जाएगी। तो भाई सेल्फी वाइज Infinix बहुत तगड़ा है। वहीं प्राइमरी कैमरे का आउटपुट आप लोगों को Poco के साथ अच्छा मिल जाएगा। एंड मेरे हिसाब से अल्ट्रा वाइड का आपको Infinix के साथ अच्छा मिलेगा, क्योंकि इस बार Infinix ने ना ऑप्टिमाइजेशन पे काम करा है, तो मैं भी इस बार Infinix का आ, अच्छा सीन हो जाए अल्ट्रा वाइड के अंदर। बाकी मैं बोलूँगा आप लोग किसी का कैमरा कंपैरिजन जरूर चेक कर लेना, वहाँ पर आपको डिटेल में पता चल जाएगी चीज़ें। बात करते हैं प्रोसेसर की, तो अपने Infinix के phone में आपको मिलता है MediaTek Helio G ninety nine का प्रोसेसर, जो कि आपको एक सिक्स एन एम का प्रोसेसर मिलता है, ऑक्टा कोर का प्रोसेसर है, मान लीजिए फिफ्टी सेवन का आपको जी पी यू मिलता है। वहीं अपने Poco के phone में आपको मिलता है MediaTek Helio G ninety six का प्रोसेसर, जो कि आपको एक अगेन ट्वेल्व एन एम का प्रोसेसर मिलता है, ऑक्टा कोर का प्रोसेसर है, मान लीजिए फिफ्टी सेवन का आपको जी पी यू मिलता है। देखो अगर मैं आपको क्लियर कट बताऊँ कौन सा phone बढ़िया है, तो जी नाइन्टी नाइन आपको स्लाइटली बढ़िया मिल जाता है, तो आप लोग जी नाइन्टी नाइन की तरफ जा सकते हो। ज़्यादा कोई मेजर फ़र्क नहीं है, बट स्टिल आपको थोड़ा सा बेटर मिल जाता है Infinix के phone में प्रोसेसर। तो अगर आप लोग भाई गेमिंग वगैरह करने का शौक है तो इस प्रोसेसर की तरफ जा सकते हो। वैसे मैं बोलूँगा अगर आप लोग को गेमिंग ही करनी है तो इस प्राइस के अंदर आप लोग Redmi Note 10 Pro जैसे phone की तरफ जाओ, इन दोनों phone को आप लोग स्किप कर दो। <laughs> बाकी बात करते हैं बैटरी की, तो अपने Infinix के phone में आपको मिलते हैं चार हज़ार पाँच सौ एम एच की बैटरी, टाइप सी का पोर्ट मिलता है, phone आपकी फोर्टी फाइव वोट की फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है एंड आपको फोर्टी फाइव वोट का ही फास्ट चार्जर बॉक्स के अंदर मिलता है। वहीं बात करते हैं अपने Poco M four Pro four G की, तो इस phone में आपको पाँच हज़ार एम एच की बैटरी मिलती है, टाइप सी का पोर्ट मिलता है, phone आपकी थर्टी थ्री वोट की फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है एंड आपको थर्टी थ्री वोट का ही फास्ट चार्जर बॉक्स के अंदर मिलता है। तो ओवरऑल अगर आप लोग देखते हो तो आपको बैटरी बैकअप दोनों phone का एक दिन का मिल जाएगा, इसलिए उधर आपको कोई दिक्कत नहीं है। बट uh, मैं ये चीज़ बोलता हूँ, मेरे को इस बार थोड़ा Infinix का सीन सही लग रहा है कि भाई चार हज़ार पाँच सौ एम एच की बैटरी एक दिन निकाल देगी, कोई दिक्कत नहीं आएगी मेरे को, एंड उसी के साथ फोर्टी फाइव वोट की फास्ट चार्जिंग, तो वो बढ़िया सीन हो जाएगा। Poco का भी अच्छा है, मतलब मैं यूज़ कर रहा हूँ तो मैं उसे बुरा बुरा ही नहीं करूँगा, <laughs> ऐसा नहीं है भाई, मैं बिल्कुल यहाँ पे चिट मतलब सफ़ेद को कहते हैं ना, बिल्कुल ऐसे सच सामने रखूँगा, बिल्कुल दूध की तरह, बिना मिलावटी वाला दूध, तो ये वाला सीन है। बाकी मेरे को यार Poco का बैटरी बैकअप भी अच्छा लगता है, पाँच हज़ार एम एच की बैटरी है, मतलब अच्छा खासा आपको बैटरी बैकअप मिलता है। थर्टी थ्री वोट की फास्ट चार्जिंग भाई Poco की अच्छी है, तो उधर भी मेरे को इशू नहीं है, तो दोनों ही phone अच्छा है बैटरी डिपार्टमेंट में ये बोल सकता हूँ। बाकी बात करते हैं कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स की, तो अपने Infinix के phone में आपको थ्री पॉइंट फाइव एम का जैक मिल जाएगा, साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैन मिल जाएगा, फेस अनलॉक ऑप्शन मिल जाएगा, बेसिक आपको सारे सेंसर मिल जाएंगे, स्टीरियो स्पीकर मिल जाएगा, डेडिकेटेड कार्ड स्लॉट मिलेगा, थ्री नाइन्टी थ्री की आपको पी पी ए मिलेगी, phone आपको वन नाइन्टी सिक्स ग्राम का मिलेगा, एट एम एम की थिकनेस के साथ Android twelve out of the box मिल जाएगा, एक्स एस ट्वेल्व पॉइंट ओ मिल जाएगा। वही बात कर लेते हैं अपने Poco M four Pro four G कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स की, तो इस phone में आपको थ्री पॉइंट फाइव एम का जैक मिलेगा, वन थाउजेंड एट्स की पीक ब्राइटनेस मिलेगी, Android eleven out of the box मिल जाएगा, मी आई थर्टीन मिल जाएगा, Poco की स्किन मिल जाएगी, L P D R four X आपको रैम टाइप मिलेगी, U F S two point two का स्टोरेज टाइप मिलेगा, phone आपको एट पॉइंट वन एम एम की थिकनेस के साथ मिलेगा, वन एट्टी ग्राम का आपको phone मिलेगा, गोरिल्ला ग्लास थ्री की प्रोटेक्शन मिलेगी, डेडिकेटेड कार्ड स्लॉट मिल जाएगा, साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैन मिल जाएगा, I R blaster मिलेगा, फेस अनलॉक का ऑप्शन मिलेगा, स्टीरियो स्पीकर मिलेंगे एंड उसी के साथ phone में आपको चार सौ नौ की पी पी I मिल जाएगी। अभी बात कर लेते हैं अपने कौन से phone में क्या चीज़ें हमें बढ़िया मिलती है, इस पॉइंट पर अभी हम लोग चल लेते हैं।
वैसे उस पॉइंट पर जाने से पहले अगर आप लोगों को Freestyle Rap सॉन्ग सुनना पसंद है या फिर आप लोगों का कुछ भी डाउट वगैरह है ना, तो आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर दो। एंड अगर आपको रैप सॉन्ग सुनना पसंद है तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा मेरे दूसरे चैनल का, वहाँ पर आप लोग गेड़ी लगा सकते हो। अभी बात करते हैं कौन सा phone कहाँ पर आगे निकलता है। देखो डिस्प्ले के अंदर मेरे को Poco बढ़िया लगा, उधर कोई भी डाउट नहीं है। Poco की आप लोग पीक ब्राइटनेस की बात कर लो या फिर आप लोग बात कर लो बेटर पी पी आई की, तो बहुत सारी चीज़ें अगर आप लोग देखते हो तो आपको Poco बढ़िया मिलता है। उसी के साथ Poco आपको ना फोको <laughs> Poco आपको ना थोड़ा सा हल्का phone भी मिलता है, वन एट्टी ग्राम का मिलता है। एंड उसी के साथ Poco के phone के अंदर आपको आईआर ब्लास्टर मिलता है, तो ये चीज़ भी काफ़ी तगड़ी हो जाती है। बात करते हैं कैमरे की, तो कैमरा वाइज आप लोग ओवरऑल Infinix को उठा सकते हो, मतलब Infinix का phone बढ़िया है, बट Poco आपको प्राइमरी कैमरे का आउटपुट अच्छा प्रोवाइड कर देगा। वहीं बात करते हैं प्रोसेसर की, तो आपको Infinix का phone इस बार प्रोसेसर में बढ़िया मिलता है, बट ओवरऑल अगर मैं देखता हूँ दोनों phone में आपको लगभग सेम सा, अ, प्रोसेसर मिलने वाला है, यानी कि सेम सी आपको अ, क्या बोलते हैं एक्सपीरियंस मिलने वाला है दोनों ही phone के अंदर। क्योंकि Poco के phone में अगर प्रोसेसर आपको थोड़ा सा कम मिलता है तो उसी के साथ आपको थोड़ा सा बढ़िया स्टोरेज टाइप मिल जाता है, यानी कि U F S two point two का स्टोरेज टाइप मिलता है, जो भाई बढ़िया है। मतलब ओवरऑल अगर आप लोग देख रहे हो गेमिंग के हिसाब से दोनों में से कोई सा भी phone आप लोग ग्रैब कर सकते हो, ऐसा कोई आपको मेजर फ़र्क नहीं मिलेगा। बैटरी के अंदर भी दोनों ही phone लगभग आपको सेम है, एक चीज़ अच्छी है तो एक चीज़ बुरी है वाला सीन है। वहीं Infinix का phone आपको एट एम एम की थिकनेस के साथ मिलता है। देखो मैं आपको क्लियर कट बताता हूँ, अगर आप लोग एक सेफ साइड phone में जाना चाहते हो जहाँ पर आप लोगों को एक अच्छी ब्रांड वगैरह मिल जाए, अपडेट वगैरह का ज़्यादा इशू ना हो, <clears throat> हाँ मतलब मैंने बात Poco के लिए बोली। बाकी अगर आप लोग एक सर्विस सेंटर वगैरह इजीली मिल जाए तब आप लोग अपने रेडमी यानी कि Poco के phone की तरफ जा सकते हो, शाओमी की तरफ जा सकते हो। वहीं Infinix में उन लोगों को सजेस्ट करूँगा जिनको भाई एक प्राइस के हिसाब से अच्छा phone देख रहे हो, जैसे कि, अ, आप लोगों को एक न-, नए टाइप के कैमरे मिल जाए, मतलब सिक्सटी मेगा पिक्सल का कैमरा ओ I S के साथ, अच्छी वाली फास्ट चार्जिंग मिल जाए, स्लाइटली बेटर आपको प्रोसेसर मिल जाए। तो अगर आप लोग ये सब चीज़ें देख रहे हो तब आप लोग अपने Infinix की तरफ जा सकते हो। तो अभी आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर बताओ कि आपको इन दोनों phone में से कौन सा phone अच्छा लगा। मैं होता तो मैं इधर Poco को बाय करता क्योंकि ब्रांड मेरे लिए थोड़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। बाकी आप लोग मुझे अपनी कमेंट सेक्शन में फीडबैक दे सकते हो या फिर अपनी राय बता सकते हो। एंड अगर आपको वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कर दो, चाहो सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को अपने फ्रेंड के शेयर कर लो, हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो मिलते हैं कल की किसी बढ़िया ओ पी ओ जी वीडियो के अंदर, तब तक के लिए बाय बाय।